निमार्णद शेत्र में पॉरूना पॉसिटिव मरिजों की संख्या में लगातार बड़ोत्री हो रही है। लेकिन कोरुना पॉजिटिव मरीज की संख्या में एक की बाद एक बढ़ना शहर वासियों के लिए चुनता का विशह है। इन बढ़ती संख्या के आकड़ों को देखते हुए रामीन शेतर वासियों को अब और जादा सुरक्षित रहने की आवशक्ता महसूस हो रही है। जबकि आगामे दिनों में इस कोरुना महामारी की रोगथाम को लेकर प्रशाशन को भी कहीं न कहीं सक्री रहने की आवशक्ता है। खरगोंजले के सनावत में विगत दिनों कोरुना पॉजिटिव मरीज होने की पुष्टी हुई थी जिसके बाद नगर में कोरुना की कहर ने एक और अन्ही सदस्य को पॉजिटिव कर दिया है यह मामला सनावत की अमबेडगर गली का है इसके अलावा ग्राम सेलदा में एक ग्राम बेड़िया में एक पॉजिटिव मरीज मिला है जिसके चलते नगर के संक्रमित मिलने वाले सदस्यों की निवास इस्थान सहित गलीयों को प्रिशाशन ने कंटेनमेंट एरिया बना कर सील कर दिया है आपको बता दे कि सानी प्रिशाशन द्वारा जिन शेत्रों में पॉजिटिव मरीजों की मिलने का सिलसिला जारी है उन शेत्रों को प्रिशाशन द्वारा पूरी तरह सील करना चाहिए ताकि उस शेत्र के रहवासियों को भी सुरक्षा मिल सके जबकि कंटेनमेंट इरिया को तीन किलोमीटर तक सील करना होता है लेकिन संक्र में तेरिया क को सील करने में शुरू से प्रशाशन के अंदेखी देखी जा रही है जहां एक दो गलियों को प्रशाशन सील कर अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है जिससे आगामी दिनों में शहर में पॉजिटिव मरीजों की संक्यमी और बढ़ोतरी होने की आसार बनते दिख रहे हैं मैं इस शहर में खुले बाजार में प्रते दिन इस्थानी एवं भारी शेत्रों से सेकड़ों की तादाद में लोगों का आना जाना लगा हुआ है जो शहर में कोर्णा महमारी को फैलाने में कारगर साबित हो रहे हैं सनावत सी विकास पवार की रिपोर्ट